बुधवार को जॉइंट फोरम ऑफ़ ट्रेड यूनियन एंड असोसिएशन की ओर से सरकार द्वारा किए जा रहे निजीकरण के विरोध में अपना आक्रोश प्रदर्शन किया गया। इस दौरान जेएफटीयू के कर्मचारियों का कहना था कि सरकार की इस नीति का हम विरोध करते हैं। भारत सरकार द्वारा 2 अगस्त को एक बिल पास किया गया, जिसके तहत general insurance business right act में अमेंडमेंट किया गया, जिसमें सरकार द्वारा इक्यावन प्रतिशत जो शेयर होता है उस बिल में इक्यावन प्रतिशत से कम करने की मंशा है, ऐसा joint forum of trade union and association के प्रशांत दीक्षित ने कहा। इस दौरान उन्होंने कहा कि जनरल इंश्योरेंस के कर्मचारी 2 अगस्त को काला दिन मानते हैं। आगे उनका कहना था कि इस इंडस्ट्री को निजी कंपनी को सौंपने की जो सरकार की नीति है, हम उसका विरोध करते हैं।
Trade union and association in public sector general insurance company, इन्होंने भारत सरकार द्वारा 2 अगस्त को एक बिल पास किया गया, general insurance business nationalisation act जो है उसमें अमेंडमेंट किया गया और इस अमेंडमेंट के तहत सरकार ने उसका 51 परसेंट जो शेयर होता है उसको 51 परसेंट के नीचे लाने का उसमें बिल में सरकार की मंशा है और ये बिल लोकसभा में पास हो गया। हम 2 अगस्त का ये जो दिन है जनरल इंश्योरेंस एम्प्लॉयज़ के लिए एक काला दिन है और जैसा सभी को ज्ञात है कि 13 मई 1971 को जनरल इंश्योरेंस इंडस्ट्री का नेशनलाइजेशन हुआ था। तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा जी ने उस वक्त 13 मई को सभी जो प्राइवेट कंपनीज थी, 106 कंपनीज, उनको नेशनलाइजेशन करके चार कंपनीज बनाई थी। और केवल 50 साल में ऐसा क्या हो गया कि सरकार को ये इंडस्ट्री निजी हाथों में सौंपने की सौंपने का काम करना पड़ रहा है।
केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि ये जो सरकार है वो दो चार पूंजीपतियों के इशारे पर काम करती है, उन्हें जहां फायदा होगा वही वो काम करती है। सरकार की इच्छा सार्वजनिक क्षेत्र को समाप्त करने की दिखती है, ऐसा उनका कहना था। इस वक्त उन्होंने मांग की कि सरकार निजीकरण न करते हुए उन कंपनियों को सरकारी ही रखे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ दिशा हटवार, BCN news, nagpur.